श्री भक्तमाल में प्रभु प्राप्ति के मार्ग का अनुसरण करने वाले भक्त श्री अलर्क जी। महाराज अलर्क महाराज ऋतध्वज और महारानी मदालसा के चार पुत्रों में सबसे छोटे थे। इनके अन्य ज्येष्ठ भाइयों के नाम विक्रांत, सुबाहु और शत्रुमर्दन थे। इनकी माता महारानी मदालसा अत्यंत विदुषी और ब्रह्मज्ञानी थी। उन्होंने अलर्क के ज्येष्ठ भाइयों को बचपन से ही ब्रह्म ज्ञान की शिक्षा दी, जिससे वे लोग ब्रह्म ज्ञानी होकर के जीवन मुक्त हो गए। राजा के कहने पर उन्होंने अलर्क को ब्रह्म ज्ञान ना दे करके क्षत्रियोचित कर्तव्य का ज्ञान कराया। वे बचपन में ही अलर्क को लोरी के माध्यम से राजा का कर्तव्य बताते हुए कहती, हे तात, राज्य करते हुए अपने सहृदयों को प्रसन्न रखना, साधु पुरुषों की रक्षा करते हुए यज्ञों द्वारा भगवान जी का यजन करना, संग्राम में दुष्ट शत्रुओं का संहार करते हुए गौ और ब्राह्मणों की रक्षा के लिए अपने प्राण निछावर कर देना। अलर्क को राजनीति का उपदेश देते हुए वे कहती हैं कि बेटा, राज्याभिषेक होने पर राजा को उचित है कि वह अपने धर्म के अनुकूल चलता हुआ आरंभ से ही प्रजा को प्रसन्न रखे। सातों व्यसनों अर्थात कटुवचन बोलना, कठोर दंड देना, धन का अपव्यय करना, मद्रा पीना, स्त्रियों में आसक्ति रखना, शिकार खेलने में व्यर्थ समय लगाना और जुआ खेलने का परित्याग कर दें, क्योंकि वे राजा का मूल उच्छेद करने वाले हैं। अपनी गुप्त मंत्रणा के बाहर फूटने से उसके द्वारा लाभ उठाकर शत्रु आक्रमण कर देते हैं। अतः ऐसा ना होने देकर शत्रुओं से अपनी रक्षा करें। जैसे रथी रथ की गति वक्र होने पर आठों प्रकार से नाश को प्राप्त होता है, उसके ऊपर आठों दिशाओं से प्रहार होने लगते हैं। उसी प्रकार गुप्त मंत्रणा के बाहर फूटने पर राजा के आठों वर्गों अर्थात खेती की उन्नति, व्यापार की वृद्धि, दुर्ग निर्माण, सेतु निर्माण, जंगल से हाथी पकड़ करके मंगवाना, खानों पर अधिकार प्राप्त करना, अधीन राजाओं से कर लेना और निर्जन प्रदेश को आबाद करना का निश्चय ही नाश होता है। इसी प्रकार के अनेक राजोचित उपदेश माता मदालसा ने अलर्क को दिए।
वर्ण धर्म का ज्ञान कराते हुए वे कहती हैं, वत्स, दान, अध्ययन और यज्ञ, ये तीन क्षत्रिय के कर्म हैं। पृथ्वी की रक्षा तथा शस्त्र ग्रहण करके जीवन निर्वाह करना, ये उसकी जीविका है। गृहस्थ पुरुष के करने योग्य कार्यों का उपदेश करते हुए कहती हैं, गृहस्थ पुरुष प्रतिदिन पितरों के उद्देश्य से अन्न और जल के द्वारा श्राद्ध करे और अनेक या एक ब्राह्मणों को भोजन कराए। अन्न में से अग्रासन निकाल करके ब्राह्मण को दे। ब्रह्मचारी और संन्यासी जब भिक्षा मांगने के लिए आए तो उन्हें भिक्षा अवश्य दें, यथाशक्ति आदरपूर्वक अतिथि का पूजन करें। पुत्र, गृहस्थ को सदा सदाचार का पालन करना चाहिए, क्योंकि वह इस लोक और परलोक में भी कल्याणकारी है। वेद त्रयी का सदा से अध्याय करें, विद्वान बने, धर्म के अनुसार धन का उपार्जन करें और उसे यत्न पूर्वक यज्ञ में लगावें। जिस कर्म को करते हुए अपने मन में घृणा ना हो और जिसे महापुरुषों के समक्ष प्रकट करने में कोई संकोच भी ना हो, ऐसे कर्म निशंक होकर के करने चाहिए। ऐसे आचरण वाले गृहस्थ पुरुष को धर्म, अर्थ और काम की प्राप्ति होती है और परलोक में भी उसका कल्याण होता है। माता से इस प्रकार उपदेश ग्रहण करके अलर्क ने युवावस्था में विधि पूर्वक अपना विवाह किया। उससे अनेक पुत्र उत्पन्न हुए। उसने यज्ञों द्वारा भगवान जी का यजन किया। तदंतर बहुत समय बाद वृद्धावस्था को प्राप्त होने पर धर्मपरायण महाराज ऋतध्वज ने महारानी मदालसा के साथ तपस्या हेतु वन जाने का विचार किया और पुत्र अलर्क का राज्याभिषेक कर दिया। उस समय मदालसा ने अलर्क की विषय भोग विषयक आसक्ति को हटाने के लिए उससे ये अंतिम वचन कहा, बेटा, गृहस्थ धर्म का अवलंबन करके राज्य करते समय यदि तुम्हारे ऊपर कोई विपत्ति आ पड़े तो मेरी दी हुई इस अंगूठी से ये उपदेश पत्र निकाल करके जो रेशमी वस्त्र पर बहुत सूक्ष्म अक्षरों में लिखा गया है, तुम अवश्य पढ़ना, क्योंकि ममता में बंधा रहने वाला गृहस्थ दुखों का केंद्र होता है। यूं कहकर के मदालसा ने अलर्क को सोने की अंगूठी दी और गृहस्थ पुरुष के योग्य अनेक उपदेश और आशीर्वाद भी दिए। तत्पश्चात पुत्र को राज्य सौंप करके महाराज ऋतध्वज और महारानी मदालसा तपस्या करने के लिए वन में चले गए।
अलर्क यद्यपि धर्मात्मा राजा थे और वे अपनी प्रजा का न्यायपूर्वक पुत्र की ही भांति पालन करते थे, परंतु मन को प्रिय लगने वाले विषयों का भोग करते हुए उन्हें कभी भी उनकी ओर से वैराग्य नहीं हुआ। उनकी ओर से उन्हें अतृप्ति बनी ही रही। उनके इस प्रकार भोग में आसक्त परमादि और अजितेंद्रिय होने का समाचार उनके भाई सुबाहु ने भी सुना, जो वन में निवास करते थे। अलर्क को किसी तरह ज्ञान प्राप्त हो, इस अभिलाषा से उन्होंने काशी राज की सहायता से अलर्क पर आक्रमण करने की तैयारी की और दूत भेज करके कहलाया कि अपने बड़े भाई सुबाहु को राज्य दे दो। अलर्क ने उत्तर दिया, मेरे बड़े भाई मेरे ही पास आकर के मुझसे प्रेम पूर्वक राज्य मांग लें, मैं किसी के आक्रमण के भय से थोड़ी सी भी भूमि नहीं दूँगा। अलर्क का इस प्रकार उत्तर सुन करके काशी राज ने अपनी समस्त सेना के साथ अलर्क के राज्य पर चढ़ाई कर दी। उन्होंने अलर्क के सीमावर्ती नरेशों को अपने अधीन कर लिया। इतना ही नहीं, अलर्क के दुर्ग रक्षकों को भी साम दान दंड भेद से अपने वशवर्ती बना लिया। इस प्रकार शत्रु सेना से घिरे अलर्क का सैन्य बल और कोष क्रमशः क्षीण होता जा रहा था। इससे उसका चित्त व्याकुल हो उठा। जब वे अत्यंत वेदना से व्यथित हो उठे, तब सहसा उन्हें उस अंगूठी का स्मरण हो आया, जिसे ऐसे ही अवसरों पर उपयोग करने के लिए उनकी माता मदालसा ने दिया था। उन्होंने वह उपदेश पत्र निकाल करके पढ़ा। उसमें लिखा था, आसक्ति का सब प्रकार से त्याग करना चाहिए, किंतु यदि उसका त्याग ना किया जा सके तो सत्पुरुषों का संग करना चाहिए, क्योंकि सत्पुरुषों का संग ही उसकी औषधि है। का नाम कामना को सर्वथा छोड़ देना चाहिए, परंतु यदि वह छोड़ी ना जा सके तो मुमुक्षा अर्थात मुक्ति की प्राप्ति इच्छा की कामना करनी चाहिए, क्योंकि मुमुक्षा ही उस कामना को मिटाने की दवा है। इस उपदेश को अनेक बार पढ़कर अलर्क ने सोचा, मनुष्यों का कल्याण कैसे होगा? मुक्ति की इच्छा जागृत करने पर, और मुक्ति की इच्छा जागृत होगी सत्संग से। ऐसा निश्चय करके सत्संग के लिए वे महात्मा दत्तात्रेय जी की शरण में गए।
उनके चरणों में प्रणाम करके राजा ने उनका पूजन किया और कहा, ब्राह्मण, आप शरणार्थियों को शरण देने वाले हैं, मुझ पर कृपा कीजिए। मैं भोगों में अत्यंत आसक्त और दुख से आतर हूँ, आप मेरा दुख दूर कीजिए। तो दत्तात्रेय जी बोले, राजन, मैं अभी तुम्हारा दुख दूर करता हूँ। सच सच बताओ, तुम्हें किस लिए दुख हुआ है? तो अलर्क ने कहा, भगवान, इस शरीर के बड़े भाई यदि राज्य लेने की इच्छा रखते हैं तो ये शरीर तो पांच भूतों का समुदाय मात्र है। गुण की ही गुणों में प्रवृत्ति हो रही है, अतः मेरा उसमें क्या है? शरीर में रह करके भी वे और मैं दोनों ही शरीर से भिन्न हैं। ये हाथ आदि कोई भी अंग जिसका नहीं है, मांस, हड्डी और नाड़ियों के विभाग से भी जिसका कोई संपर्क नहीं है, उस मनुष्य का इस राज्य, हाथी, घोड़े, रथ और कोष आदि से किंचित भी क्या संबंध है? इसलिए ना तो मेरा कोई शत्रु है, ना मुझे दुख या सुख होता है, और ना नगर और कोष से ही मेरा कोई संबंध है। ये हाथी, घोड़े आदि की सेना ना सुबाहु की है और ना दूसरे किसी की है और ना मेरी ही है। जैसे कलसी, घट और कमंडलू में एक ही आकाश है तो भी पात्र भेद में अनेक सा दिखाई देता है। उसी प्रकार सुबाहु, काशीराज और मैं भिन्न भिन्न शरीरों में रहकर भी एक ही हैं। शरीरों के भेद से भी भेद की प्रतीति होती है। पुरुष की बुद्धि जिस जिस वस्तु में आसक्त होती है वहां वहां से वह दुख ही ला कर देती है। मैं तो प्रकृति से परे हूं, अतः न दुखी हूं न सुखी। प्राणियों का भूतों के द्वारा जो पराभव होता है वह दुख में है। तात्पर्य यह कि जो भौतिक भोगों में ममता के कारण आसक्त है वही सुख दुख का अनुभव करता है। अलर्क की बात सुनकर के दत्तात्रेय जी ने कहा, नरश्रेष्ठ, वास्तव में ऐसी ही बात है। तुमने जो कुछ कहा है ठीक है। ममता ही दुख का और ममता का अभाव ही सुख का कारण है। मेरे प्रश्न करने मात्र से तुम्हें ये उत्तम ज्ञान प्राप्त हो गया, जिसने ममता की प्रतीति को सेमर की रुई की भांति उड़ा दिया। इसके बाद अत्रिनंदन भगवान दत्तात्रेय ने अलर्क की अलर्क को योगचर्या, योग के विघ्न तथा उनसे बचने के उपाय, सात धारणा, आठ ऐश्वर्य, योगों की मुक्ति, प्रणव की महिमा, योग साधना में आने वाले अरिष्ट तथा उससे सावधानी आदि विविध विषयों का उपदेश किया।
तंत राजा अलर्क ने अत्रिनंदन दत्तात्रेय के चरणों में प्रणाम करके अत्यंत प्रसन्नता के साथ विनीत भाव से कहा, ब्राह्मण, सौभाग्यवश आपके संग से मुझे ज्ञान प्राप्त हुआ और सौभाग्य से ही आपने मुझ पर कृपा की। भगवान, भाई सुबाहु तथा काशीराज दोनों ही मेरे उपकारी हैं, जिनके कारण मुझे आपके समीप आने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। आपके प्रमाद रूपी अग्नि से मेरा अज्ञान और पाप जल गया। अब मैं ऐसा यत्न करूँगा जिससे फिर इस प्रकार के दुख का भागी न बनूं। आप मेरे जन्म ज्ञानदाता महात्मा हैं, अतः आपसे आज्ञा लेकर के मैं गृहस्थ आश्रम का परित्याग करूँगा, जो विपत्ति रूपी वृक्षों का वन है। इसके बाद राजा अलर्क ने प्रणाम करके उस स्थान पर आए जहाँ काशीराज और सुबाहु बैठे थे। उन लोगों के निकट पहुंच करके अलर्क ने हँसते हुए कहा, राज्य की इच्छा रखने वाले काशीराज, अब आप इस राज्य को भोगें तथा आपकी इच्छा हो तो भाई सुबाहु को दे दें। अलर्क की ये बात सुनकर के काशीराज ने कहा, अलर्क, तुम क्षत्रिय धर्म के ज्ञाता हो, फिर बिना युद्ध किए राज्य क्यों छोड़ रहे हो? तो अलर्क ने कहा, नरेश्वर, तुम्हारे भय से अत्यंत दुख पाकर मैंने योगीश्वर दत्तात्रेय की शरण ली और उनकी कृपा से अब मुझे ज्ञान प्राप्त हो गया है। समस्त इंद्रियों को जीत करके तथा सब ओर से आसक्ति हटा करके मन को ब्रह्म में लगाना और इस प्रकार मन को जीतना ही सबसे बड़ी विजय है। अतः अब मैं तुम्हारा शत्रु नहीं हूँ, तुम भी मेरे शत्रु नहीं हो तथा ये स्वभाव भी मेरे अपकारी नहीं है। मैंने इन सब बातों को अच्छी तरह समझ लिया है। अलर्क के यो कहने पर राजा सुबाहु अत्यंत प्रसन्न होकर उठे और धन्य धन्य कहकर के अपने भाई का अभिनंदन करने के पश्चात वे काशी राज से इस प्रकार बोले, नृपश्रेष्ठ, मैं जिस कार्य के लिए तुम्हारी शरण में आया था वह सब पूरा हो गया। अब मैं जाता हूँ। काशीराज ने आश्चर्यचकित करते हुए होते हुए कहा, सुबाहु, तुम किस लिए आए थे? तुम्हारा कौन सा कार्य सिद्ध हो गया? मुझे तुम्हारी बातों से बड़ा कौतूहल हो रहा है। तो सुबाहु ने कहा, काशीराज, मेरा यह छोटा भाई तत्वज्ञ होकर भी संसारिक भोगों में फंसा हुआ था।
मेरे दो बड़े भाई परम ज्ञानी हैं। उन दोनों को तथा मुझे हमारी माता ने बचपन में ही तत्व ज्ञान दिया था। किंतु यह अलर्क उस ज्ञान से वंचित रह गया। इस अलर्क को ग्रस्त आश्रम के मुँह में फंसकर कष्ट उठाते हुए देख करके हम तीनों भाइयों को कष्ट होता था। तब मैंने सोचा, दुख पड़ने पर ही इसके मन में वैराग्य की भावना जागृत होगी। अतः युद्ध उद्योग के लिए आपका आश्रय लिया। राजन, आपके संग से मैंने ये बहुत बड़ा कार्य सिद्ध कर दिया। तुम्हारा कल्याण हो, अब मैं जाऊँगा। काशी नरेश से यो कहकर के परम बुद्धिमान स्वभाव हो चले गए। काशी राज ने भी अलर्क का सत्कार करके अपने नगर की राह ली। अलर्क ने अपने ज्येष्ठ पुत्र का राज्याभिषेक कर दिया और स्वयं सब प्रकार की आसक्तियों का त्याग करके आत्म सिद्धि के लिए वन में चले गए। वहाँ बहुत समय तक वह निर्द्वंद एवं परिग्रह शून्य होकर के रहे और अनुपम योग संपत्ति को पाकर के परम निर्वाण पद को प्राप्त हुए। श्री भक्तमाल में भगवान जी की माया को जीत लेने वाले भक्त, जो भक्त भगवान जी की अपार माया से तर गए, उनके जाल में नहीं फंसे, उनके श्री चरणों की बहुत सी रज सादर मेरे सिर पर है और सदा रहे। ऋभु जी, इक्ष्वाकु जी, ऐल जी, गाधी जी, रघु जी, रय जी, गय जी, शतधन्वा जी, अमोत जी, रंती देव जी, उतंक जी, भूरिश्रवा जी, देवल जी, वैवस्वत मनु जी, नहुष जी, याति जी, दिलीप जी, पुरु जी, यदु जी, गोह जी, मंधाता जी, पिप्पल जी, निमि जी, भरद्वाज जी, दक्ष जी, शरभंग जी, संजय जी, शमीक जी, उत्तानपाद जी और याज्ञवल्क्य जी। इनके सुयश संसार में भरे हुए हैं। ये भगवत भक्ति के प्रताप से माया को जीतने वाले हैं। इन भक्तों के पावन चरित्र संक्षेप में प्रस्तुत किया जा रहा है। पहले हैं महर्षि ऋभु जी। महर्षि ऋभु ब्रह्मा के मानस पुत्रों में से एक हैं। ये स्वभाव से ही ब्रह्म तत्वज्ञ तथा निवृत्ति प्रायण भक्त हैं। तथापि सतगुरु मर्यादा की रक्षा के लिए इन्होंने श्रद्धा भक्ति से युक्त होकर के अपने बड़े भाई सनत सुजात की शरण ली थी।
उनसे संप्रदायगत मंत्र, योग और ज्ञान प्राप्त करके ये सदा सहज स्थिति में ही रहने लगे। मल विक्षेप तथा आवरण से रहित होकर के ये जहाँ कहाँ भी पड़े रहते, शीर के अतिरिक्त इनकी कोई कुटी नहीं थी। यों ही विचरते हुए महर्षि ऋभु एक दिन पुलस्त्य ऋषि के आश्रम के समीप जा पहुँचे। वहाँ पुलस्त्य का पुत्र निधाग वेद अध्ययन कर रहा था। निधाग ने आगे आकर के नमस्कार किया। उसके अधिकार को देख करके महर्षि ऋभु को बड़ी दया आई। उन्होंने कहा, इस जीवन का वास्तविक लाभ आत्मज्ञान प्राप्त करना है। यदि वेदों को संपूर्णता रट जाए और वस्तु तत्व का ज्ञान ना हो तो यह किस काम का है? निधाग, तुम आत्मज्ञान का संपादन करो। महर्षि ऋभु की बात सुनकर के उनकी जिज्ञासा जाग गई। उसने इन्हीं की शरण ली। अपने पिता का आश्रम छोड़ करके वह उनके साथ भ्रमण करने लगा। उसकी सेवा में तन्मयता और त्याग देख करके महर्षि ने उसे तत्व ज्ञान का उपदेश किया। उपदेश के पश्चात आज्ञा की कि निधाग जाकर के गृहस्थ धर्म का अवलंबन लो, मेरी आज्ञा का पालन करो। गुरुदेव की आज्ञा पाकर के निधाग अपने पिता के पास आया। उन्होंने अपने उसका विवाह कर दिया। इसके पश्चात देविका नदी के तट पर वीरनगर के पास एक उपवन में निधाग ने अपना आश्रम बनाया और वहाँ वह अपनी पत्नी के साथ गृहस्थ का पालन करने लगा। कर्म परायण हो गया। बहुत दिनों के बाद ऋभु को उसकी याद आई। अपने अंगीकृत जन का कल्याण करने के लिए वे वहीं पहुँच गए। महापुरुष जिसे एक बार स्वीकार कर लेते हैं, उसे फिर कभी नहीं छोड़ते। वे बलिवैश्य देव के समय निधाग के द्वार पर उपस्थित हुए। निधाग ने उन्हें न पहचानने पर भी गृहस्थ धर्म के अनुसार अतिथि को भगवत द्रुप समझ करके उनकी रुचि के अनुसार भोजन कराया। अंत में उसने प्रश्न किया कि महाराज, भोजन से तृप्त हो गए क्या? आप कहाँ रहते हैं, कहाँ से आ रहे हैं और किधर पधारने की इच्छा है? महर्षि ऋभु ने अपने कृपालु स्वभाव के कारण उपदेश करते हुए उत्तर दिया, ब्राह्मण, भूख और प्यास प्राणों को ही लगती है, मैं प्राण नहीं हूँ।
जब भूख प्यास मुझे लगती ही नहीं, तब तृप्ति अतृप्ति क्या बताऊँ? स्वस्थता और तृप्ति मन के ही धर्म है। आत्मा इनसे सर्वथा पृथक है। रहने और आने जाने के संबंध में जो पूछा, उसका उत्तर सुनो। आत्मा आकाश की भांति सर्वगत है, उसका आना जाना नहीं बनता। मैं ना आता हूँ, ना जाता हूँ और ना किसी एक स्थान पर रहता ही हूँ। तृप्ति अतृप्ति के हेतु ये सब रस आदि विषय परिवर्तनशील हैं। कभी अतृप्तिकर पदार्थ तृप्तिकर हो जाते हैं और कभी तृप्तिकर अतृप्तिकर हो जाते हैं। अतः विषम स्वभाव पदार्थों पर आस्था मत करो। इनकी ओर से दृष्टि मोड़ करके त्रिगुण व्यवस्था और समस्त अनात्म वस्तुओं से ऊपर उठ करके अपने आप में स्थिर हो जाओ। ये सब संसारी लोग माया के चक्कर में पड़ करके अपने स्वरूप को भूले हुए हैं। तुम इस माया पर विजय प्राप्त करो। महर्षि ऋभु के इस अमृतमय वचनों को सुन करके निधाग उनके चरणों पर गिर पड़े। फिर उन्होंने बताया कि मैं तुम्हारा गुरु ऋभु हूँ। निधाग को बड़ी प्रसन्नता हुई, महर्षि चले गए। बहुत दिनों के पश्चात फिर महर्षि ऋभु वहां पधारे। संयोगवश उस दिन वीरपुर नरेश की सवारी निकल रही थी। सड़क पर बड़ी भीड़ थी। निधाग एक और खड़े होकर के भीड़ हट जाने की प्रतीक्षा कर रहे थे। इतने में ही महर्षि ने इनके पास आकर के पूछा, ये भीड़ कैसी है? निधाग ने उत्तर दिया, राजा की सवारी निकलने के कारण भीड़ है। उन्होंने पूछा, तुम तो जानकार जान पड़ते हो, मुझे बताओ इनमें कौन राजा है और कौन दूसरे लोग हैं? तो निधाग ने कहा, जो इस पर्वत के समान ऊंचे हाथी पर सवार है वे राजा है, उसके अतिरिक्त दूसरे लोग हैं। ऋभु ने पूछा, महाराज मुझे हाथी और राजा का ऐसा लक्षण बताओ कि मैं समझ सकूं कि ऊपर क्या है नीचे क्या है। ये प्रश्न सुनकर के निधाग झपट करके उन पर सवार हो गए और कहा, देखो राजा की भांति ऊपर हूं, तुम हाथी के समान नीचे हो। अब समझ जाओ राजा और हाथी कौन है। महर्षि ऋभु ने बड़ी शांति से कहा, यदि तुम राजा और मैं हाथी की भांति स्थित हूँ तो बताओ तुम कौन हो और मैं कौन हूँ। ये बात सुनते ही निधाग उनके चरणों पर गिर पड़े। वे हाथ जोड़ करके कहने लगे, प्रभु आप अवश्य मेरे गुरुदेव ऋभु हैं।
आपके समान अद्वैत संस्कार संस्कृत चित्त और किसी का नहीं है। आप अवश्य अवश्य मेरे गुरुदेव हैं। मैंने अनजान में बड़ा अपराध किया। संत स्वभावता क्षमाशील होते हैं। आप कृपया मुझे क्षमा करें। तो रिभु ने हँसते हुए कहा, कौन किसका अपराध करता है? यदि एक वृक्ष की दो शाखाएँ परस्पर रगड़ खाएँ तो उनमें किसका अपराध है? मैंने तुम्हें पहले व्यतिरेक मार्ग से आत्मा का उपदेश किया था, उसे तुम भूल गए। अब अन्वय मार्ग से किया है, इस पर परिनिष्ठित हो जाओ। यदि इन दोनों मार्गों पर विचार करोगे तो संसार में रहकर भी तुम इससे अलिप्त रहोगे। निराग ने उनकी बड़ी स्तुति की। वे स्वच्छंदता चले गए। रिभु की इस क्षमाशीलता को सुनकर के सनक आदि गुरुओं को बड़ा आश्चर्य हुआ। उन्होंने ब्रह्मा के सामने इनकी महिमा गाई और इनका नाम क्षमा का एक अक्षर लेकर के रिभुक्ष रख दिया। तब से सांप्रदायिक लोग इन रिभुक्षानंद के नाम से स्मरण करते हैं। इनकी कृपा से निधाग आदम निष्ठ
श्री भक्तमाल में भगवान की माया को जीत लेने वाले भक्त श्री इक्ष्वाकु जी। परम पुरुष परमात्मा ने जब सृष्टि की इच्छा की तो सर्वप्रथम उनकी नाभि से एक स्वर्ण में कमल कोश प्रकट हुआ। उसी में चतुर्मुख ब्रह्मा जी का आविर्भाव हुआ। ब्रह्मा जी के मन से मरीचि और मरीचि के पुत्र कश्यप हुए। उनकी पत्नी अदिति से विवस्वान सूर्य का जन्म हुआ। विवस्वान की संज्ञा नामक पत्नी से श्राद्धदेव मनु का जन्म हुआ। परम मनस्वी राजा श्राद्धदेव मनु ने अपनी पत्नी श्रद्धा के गर्भ से दस पुत्र उत्पन्न किए, जिनमें सबसे ज्येष्ठ इक्ष्वाकु जी थे। कहीं कहीं मनु जी की नासिका से इक्ष्वाकु का प्रादुर्भाव होना पाया जाता है। श्री इक्ष्वाकु जी अयोध्या के प्रथम राजा हुए। वाल्मीकि रामायण में महाराज इक्ष्वाकु जी बड़े ही प्रजावत्सल राजा हुए। श्रीमद् भागवत में वर्णन है कि श्री परीक्षित जी को जन्म कुंडली का वर्णन करते हुए ज्योतिषियों ने सर्वप्रथम यही कहा है।
कि धर्मराज ये बालक मनुपुत्र इक्ष्वाकु के समान अपनी प्रजा का पालन करेगा। महाभारत के युद्ध में भगवान श्री कृष्ण ने गीता ज्ञान का अनादित्व वर्णन करते हुए श्री इक्ष्वाकु जी का स्मरण किया है। श्री भगवान जी बोले, मैंने इस अविनाशी ज्ञान योग को सूर्य से कहा था। सूर्य ने अपने पुत्र वैवस्वत मनु से कहा और मनु ने अपने पुत्र राजा इक्ष्वाकु से कहा। इस प्रकार श्री इक्ष्वाकु जी महाराज गीता ज्ञान के आचार्य सिद्ध होते हैं। रीवा नरेश महाराज श्री रघुराज सिंह जी ने स्वरचित श्री रास रसकावली भक्तमाल में श्री इक्ष्वाकु जी की लीला अभिनय निष्ठा का एक सरस प्रसंग वर्णन किया है। वे लिखते हैं कि जबते महिपाल इक्ष्वाकु भये, हरि लीला रचे शिशु संगन में। सती भाव विलोकी के तासु हरि, कहियो मांगो रंगे रति रंगन में। रघुराज कहियो जस खेलत हैं, तुम हो तस खेलो उमंगन में। मुस्काई कहियो हरि तेरी वश में, खेल हो औध के अंगन में। इसी वरदान के फल स्वरूप स्वयं भगवान श्री राम ने इस वंश में अवतार ग्रहण किया है। इक्ष्वाकु वंश प्रभवो रामो नामा जने श्रुतदा। एक बार महाराज इक्ष्वाकु तीर्थ यात्रा करते हुए श्री जापक मुनि के आश्रम पर पहुँचे। मुनि ने राजा को अर्घ्य, पाद्य और आसन देकर के कुशल मंगल पूछने के बाद इस प्रकार का, महाराज आपका स्वागत है, मैं अपनी शक्ति के अनुसार आपकी क्या सेवा करूँ, ये आप मुझे बताइए। तो राजा ने कहा, विप्रवर, मैं क्षत्रिय राजा हूँ और आप स्वधर्म में स्थित ब्राह्मण हैं, अतः मैं आपको कुछ धन देना चाहता हूँ। तो ब्राह्मण ने कहा, नरेश्वर, आप उन ब्राह्मणों को दान करें जो प्रवृत्ति मार्ग में हो। मैं तो प्रतिग्रह से निवृत्त ब्राह्मण हूँ, अतः आपसे दान नहीं ले सकता। हाँ, आपको जो अभीष्ट हो वह कहें, मैं अपने तपोबल से पूर्ण कर दूंगा। तो इक्ष्वाकु जी बोले, क्षत्रियों को याचना का अभ्यास नहीं होता। यदि कभी ऐसा प्रसंग प्राप्त होता है तो हम लोग तो यही कहना जानते हैं कि युद्ध धो। ब्राह्मण ने कहा, नरेश्वर,
जैसे आप अपने धर्म से संतुष्ट हैं, उसी तरह हम भी अपने धर्म से संतुष्ट हैं। हम दोनों में कोई अंतर नहीं है। अतः आपको जो अच्छा लगे वही कीजिए। महाराज इक्ष्वाकु ने इन उदारचिता ब्राह्मण मुनि से इनके समस्त जप साधन का फल मांगा। मुनि ने सहर्ष संकल्प कर दिया। तत्पश्चात राजा इक्ष्वाकु ने अपने समस्त पुण्यों का फल जापक मुनि को समर्पित कर दिया और कहा, हमारा और आपका सारा पुण्य हम दोनों के लिए समान हो और हम साथ साथ उसका उपभोग करें। जापक मुनि ने इसका अनुरोध स्वीकार कर लिया। फिर तो वह दोनों एक दूसरे का उपकार करते हुए एक साथ हो गए। वे एक ही साथ मन को विषयों की ओर से हटा करके मन सहित प्राण, अपान, उदान, समान और व्यान, इन पाँचों प्राण वायुओं को सुषुम्ना मार्ग द्वारा मूर्धा में स्थापित करके समाधि में स्थित होगी। तत्पश्चात दोनों ही ब्रह्मरंध्र का भेदन करके दिव्य रूप धारण करके ब्रह्मलोक को गए और सभी देवताओं के देखते देखते श्री ब्रह्मा जी के मुखारविंद में प्रविष्ट हो गए। श्री भक्तमाल में भगवान जी की माया को जीत लेने वाले भक्त श्री एल जी अर्थात पुरुरवा जी वैवस्वत मनु के पुत्र नहीं थे। उस समय सर्वसमर्थ भगवान वशिष्ठ जी ने इन्हें संतान प्राप्ति कराने के लिए मित्रा वरुण देव का यज्ञ करवाया। मनुपत्नी श्रद्धा जिसने यज्ञ की दीक्षा ली थी, उसने होता के पास जाकर के प्रणाम पूर्वक कन्या के लिए प्रार्थना की। फलता होता ने आहुति छोड़ते समय एकाग्रचित होकर कन्या का संकल्प करके आहुति छोड़ी। होता के इस व्यतिक्रम से मनु के पुत्र के स्थान पर इला नाम की कन्या पैदा हुई। उसे देख करके मनु जी प्रसन्न नहीं हुए। उन्होंने अपने गुरु वशिष्ठ जी से पूछा कि ये विपरीत फल कैसे हुआ? तब वशिष्ठ जी ने ध्यान करके देखा तो सब बात विदित हो गई। तत्पश्चात राजा से समस्त वेदांत कहकर के वे बोले कि अब हम अपने ब्रह्म तेज से आपकी कामना पूर्ण करेंगे। ऐसा निश्चय करके ब्रह्म ऋषि वशिष्ठ जी ने उस इला नाम की कन्या को ही पुरुष बना देने के लिए पुरुषोत्तम भगवान नारायण की स्तुति की।
सर्वशक्तिमान भगवान श्री हरि ने संतुष्ट होकर के उन्हें मुँह मांगा वर दिया, जिसके प्रभाव से वह कन्या ही सुधुम्न नामक श्रेष्ठ पुत्र बन गई। एक बार शिकार खेलते हुए ससमाज राजा सुधुम्न सुमेरु पर्वत की तलहटी के एक गिरजा शंकर विहार वन में पहुँच गए। वहाँ प्रवेश करते ही शिवजी के पूर्व शापवश कि इस वन में जो आएगा वह स्त्री हो जाएगा, सब स्त्री हो गई, इसलिए वे पुनः इला नाम की कन्या बने हुए अपने अंचरों के साथ एक वन से दूसरे वन में विचरने लगी। उसी समय चंद्रमा पुत्र बुध, जो समीप के ही एक वन में तपस्या कर रहे थे, स्त्री रूपधारी सुधम्न को देख करके मोहित हो गए और इधर इन्होंने भी चंद्रकुमार बुध को पति बनाना चाहा। फिर तो दोनों में परस्पर प्रेम हो गया। परिणाम स्वरूप बुध ने उनसे पुरुरवा नामक पुत्र उत्पन्न किया। कुछ काल बाद सुधुम्न ने श्री सतगुरु देव शिष्य जी का स्मरण किया। वे आए और राजकुमारी की दशा देख करके उन्हें दया आ गई। उन्होंने सुधुम्न को पुनः पुरुष बना देने के लिए भगवान शंकर जी की आराधना की। श्री शिव जी ने अपना शाप और वशिष्ठ जी की विनय दोनों की रक्षा करते हुए यह वर दिया कि यह एक महीने तक पुरुष एवं एक महीने तक स्त्री रहेंगे। बुध पुत्र पुरुरवा ही इला के गर्भ से उत्पन्न होने से ऐल कहेंगे। सर की सर्वप्रत सर्वश्रेष्ठ अप्सरा उर्वशी एक दिन इंद्र की सभा में देवर्षि नारद जी के मुख से पुरुरवा के रूप, गुणशील स्वभाव, शौर्य, वीर्य, बल, प्रक्रम को सुनकर के मोहित होकर के स्वर्ग से पुरुरवा के पास चली आई। उर्वशी को मृत्यु लोक में जाने का मित्रावरुण का शाप भी था। अतः उसने पुरुरवा के साथ विहार करते हुए शाप की अवधि बिताने का निश्चय किया। इधर देवांगना उर्वशी को देख करके राजा पुरुरवा भी धैर्य खो बैठे। परिणाम स्वरूप दोनों में स्नेह संबंध हो गया। शाप की अवधि पर्यंत पुरुरवा के साथ विहार करती हुई उर्वशी अवधि बीतने पर बिना किसी शील संकोच के इन्हें छोड़ करके स्वर्ग चली गई। उनके चले जाने पर पहले तो परम यशस्वी सम्राट पुरुरवा विराह से अत्यंत व्याकुल हो गए, परंतु पीछे शोक हट जाने पर उन्हें बड़ा वैराग्य हुआ और तब उनके हृदय से जो उद्गार निकला है वह परमार्थ पथ के पथिकों के लिए बड़े ही महत्व का है।
यथा अपने वास्तविक कल्याण को समझने वाले विवेकी पुरुष को चाहिए कि वह स्त्रियों एवं स्त्री लंपट पुरुषों का संग नहीं करे। विषय और इंद्रियों के संयोग से ही मन में विकार होता है, अन्यथा विकार का कोई अवसर ही नहीं है। जो वस्तु कभी देखी या सुनी नहीं गई है, उसके लिए मन में विकार नहीं होता। जो लोग विषयों के साथ इंद्रियों का संयोग नहीं होने देते, उनका मन अपने आप निश्चल होकर के शांत हो जाता है। अतः मन, वाणी और श्रवण आदि इंद्रियों से स्त्रियों और स्त्री लंपटों का संग कभी नहीं करना चाहिए। मुझ जैसे संसारिक लोगों की तो बात ही क्या, बड़े बड़े विद्वानों के लिए भी अपनी इंद्रियाँ और मन विश्वसनीय नहीं है। राज राजेश्वर पुरुरवा के मन में जब इस प्रकार उद्गार उठने लगे, तब उन्होंने उर्वशी का मन से परित्याग कर दिया। अब ज्ञान उदय होने से उनके मन का मोह जाता रहा और उन्होंने अपने हृदय से ही आत्म स्वभाव रूप से श्री कृष्ण का साक्षात्कार कर दिया और भाव में स्थित हो गए। महाभारत अनुशासन पर्व में इनका प्रातः स्मरणीय राज ऋषियों के रूप में स्मरण किया जाता है।